स्टांपलस के सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में बड़ा धमाल होने वाला है क्योंकि अभिनव और अभिमन्यू दोनों के बड़े ही रंगी ले अंदाज आप सब को देखने को मिलेंगे जहां ये दोनों दोस्त, कम भाई, साथ मिलकर खूब पिएंगे खूब दिल का दर्द एक दूसरे से शेयर करेंगे खूब जबने वाला है रंग, जब मिल बैटके पीने वाले हैं ये दोनों भाई, कम दोस्त ऐसे में ये दोनों अपने होशो हवास गवा देंगे और फिर एक दूसरे से अपने दिल की हर वो बात शेयर करेंगे जो इन्होंने आज तक कभी नहीं की है दोनों इस कदर एक दूसरे के रंग में और शराब के नशे में दूप जाएंगे कि इनको कुछ भी यार नहीं रहेगा, कुछ समझ नहीं आएगा कि ये क्या कर रहे हैं और क्या बोल रहे हैं खूब दान्स करेंगे रोड पर लोगों का खूब मजा कुड़ाएंगे, अपनी जिन्दगी जिएंगे इहन शौट लेकिन मजा तो तबाएगा जब इनको अक्षरा पकड लेगी इन दोनों को ऐसी हरकते करता देखकर अक्षरा पकड लेगी और फिर दोनों को गाड़ी में लेकर निकलेगी दोनों को एक दूसरे के घर चोड़ने पहले अभी मन्यू को वो पिरला हाउस ड्रॉप करेगी वहां आरोगी अभी मन्यू का ये रूप देखकर बड़ी चौक जाएगी और उससे जादा ये चौक जाएगी देखकर कि वो अभी मन्यू से कहेगी चलो अभी मन्यू अब घर के अंदर चलो अभी मन्यू जी को भी घर जाने तो तब अभी मन्यू कहेगा ये दोनों बहने नहीं चाती कि हम दोनों भाई साथ साथ रहें ये बहले बहुत बुरी हैं ये हम दोनों भाईयों को अलग करना चाहती है आरोही और अक्षरा दोनों इन दोनों की ये बाते सुनकर बड़े चौक जाएंगे और एक दूसरे से कहेंगे भी ये दोनों तो अपनी होश में हैं नहीं एक काम करते हैं इनको अपने अपने जगा ले चलते हैं बड़ी मुश्किलों से जैसे तैसे ये दो भाई कम दोस्त एक दूसरे से अलग होंगे दूसरे दिन जब दोनों को होश आएगा तो सब कुछ अलग-अलग सा लगेगा दोनों बड़े ही गिल्ट में रहेंगे ये सोच सोच कर परिशान होंगे कि आखिर पीती रात को हमने ऐसा पता नहीं क्या-क्या किया होगा क्या-क्या कहा होगा जिससे आरोही और अक्षरा दोनों बड़े ही परिशान होगे होंगे अभिनव जी की तो हालत भी खस्ता हो जाएगी और अक्षरा आकर अभिनव की क्लास भी ले लेगी अक्षरा आकर अभिनव से एक ही बात कहेगी लगता है रात की उत्री नहीं अभिनफ चुप चाप अक्षिरा की बात सुन लेगा वहाँ अभिमन्यू की भी हालत खराब होगी अभिमन्यू तो खुद से ही सोच में डूबा रहेगा कि पता नहीं मैंने क्या क्या किया होगा अल इन ओल ये रिष्टा का आज का एपिसोड बड़ा इंट्रेस्टिंग होने वाला है इस सीरिल से जुड़े हर अपडेट के लिए हमारे चानल को फॉलो ज़रूर करें